जय माता दी। साथियों, आज Pune शहर के एक ऐतिहासिक किले की ओर चलते हैं, जो यहाँ का एक मेन टूरिस्ट पॉइंट है। इस किले का इस्तेमाल काफ़ी TV series में और पिक्चरों में हुआ है। Shaniwar Wada 18वीं शताब्दी में भारत की राजनीति का, मराठा राजनीति का मुख्य केंद्र रहा। यहाँ मराठा साम्राज्य के पेशवा रहते थे। Peshwa Bajirao प्रथम, जो Chhatrapati Shahu जी के प्रधानमंत्री थे, उन्होंने यहाँ अपने निवास स्थान की नींव रखी शनिवार के दिन 1730 ईस्वी में, और शनिवार के दिन ही इसका उद्घाटन हुआ इस महल का, इसीलिए इसे Shaniwar Wada कहा जाता है। बाद के पेशवाओं ने इसमें अन्य भवन बनवाए, दीवारें बनवाई, फव्वारे बनवाए और किलेबंदी की। Shaniwar Wada जब से बना, इसमें कई बार आग लगने की दुर्घटनाएं हुई और अब इसमें मुख्य ढांचा जो मजबूत ग्रेनाइट का था वह ही बचा है। Shaniwar Wada के मुख्य दरवाजे प्रसिद्ध हैं और यहाँ के बाग प्रसिद्ध हैं। इन दरवाज़ों में एक Delhi Darwaja प्रसिद्ध है। यह दरवाज़ा इतना ऊंचा और भव्य है कि उसमें हाथी हौदे समेत अंदर आते थे और कोई दुश्मन इस पे आक्रमण ना कर सके तो उसमें बहत्तर बारह इंच लंबी कीलें लगी हैं, हाथियों की ऊंचाई जितनी, ताकि दुश्मन के हाथी दरवाज़ा ना तोड़ सकें। एक प्रसिद्ध Mastani Darwaja है और कहा जाता है कि बाजीराव प्रथम की पत्नी, जिनका नाम मस्तानी था, इस दरवाजे से रास्ता उनके महल की तरफ जाता था। एक Khidki Darwaja है जो पूर्व की ओर है। Ganesh Darwaja है जहां से होकर महल की स्त्रियां गणपति मंदिर तक जाती थी।
एक यहाँ Narayan Darwaja है, जो पांचवें पेशवा नारायण राव के नाम पर रखा गया, जिनकी 1773 में षड्यंत्र के तहत हत्या कर दी गई थी। महल की अन्य मुख्य इमारतें हैं Ganesh Mahal, Rang Mahal, Aarsa Mahal, Diwan khana और फव्वारों और फूलों के बगीचे। यहाँ Shaniwar Wada के सामने एक बड़ी मूर्ति Peshwa Bajirao प्रथम की खुले में लगी हुई है और यहाँ खुले में ही रात को light and sound show आयोजित किया जाता है। यहाँ सुवेनिर और किताबों की दुकान भी है। साथियों, मेरे साथ ऐसे ही भारत के ऐतिहासिक स्थान, धार्मिक स्थानों के दर्शन करने के लिए और उनकी जानकारी पाने के लिए please like, share and subscribe this channel. जय माता दी।